आप सभी प्यारे दोस्तों का हार्दिक स्वागत हुआ विणन दन मैं आत्सा उर उमीद कर रहा हूँ कि आप सभी स्वस्त होंगे मस्त होंगे निलेंटर अपनी त्यारीकंदर वैस्त होंगे आज का मारा पहला क्योशन निमन में से किश ने अपने आपको हिंदूस्तान का बाजसा नाडोल में जनवरी 1621 सीश्वी में गोषित किया था इसका राइडन्स रोगा सहजाद आकबर यानकी आकबर सेकंड है ये औरंजेब का पृत्तर था और इसने नाडोल में जाकर अपने आपको हिंदुस्तान का बाजसा गोसित कर दिया था 1621 सीश्वी में इसका राइटेंस रोगा चार नुमर का अगरा क्यूसन कतिप्टिये राजफुद सासकों में से किनी दो का चैन करें जिन्होंने मुगलों का सयोग किया राणा सांगा ने मुगलों का सयोग नहीं किया राव चैन्दरशन ने मुगलों के विरुद संगर्ष किया था लेकिन मुगलों का कभी भी सयोग नहीं किया था मान सिंग, मिर्जा राजा मान सिंग जेपुर के सासक जो अकबर के समय और जांगिर की इन दोनों की सेवा की थी इसका मलदक मिर्जा राजा मान सिंग ने उनकी सेवा की थी और बिकनेर के राज सिंग जो अकबर के समय और जांगिर के समय दोनों की सेवा की तो इसका राइडन सुनों का तीन और चार जिन्होंने मुगलों का सेवा गया इसके लबा मारवार की मोटा राज अगडे सिंग ने भी मुगलों का सेवा किया था और मारवार की सूर सिंग जिसे अकबर के द्वारा स्वाई राजा के उपाती थी श्कालावा जैपुर के सवाई जैसीग जिसे और जैप के दोरा सवाई की उपादी ती कि थी उन्हों ने भी मुग्लों की सेविय किया था इसका राइटेंस रुबां तीन और चार अगला कि सन 1177 सामंद सिना के द्वारा के हातों प्राजित होने के बाद में डुंगरपुर राज्य की स्थापना की तो जालोर के सासते कीर्थिपाल चोहान उनसे प्राजित हो गए था कौन सामंद सिंग उसके बाद में दक्षिन की और जाता है और वागड के अंदर यांकि डुंगर राजवन्स की स्थाप न करता कौन सामंद सिंग इसका राइडम्स होगा ये किर्टिपाल चोवान से प्राजित होने के बाद ने इन्होंने मेवार छोड़ कर वागट चला गय था और इन्होंने 11888 इश्वी के अंदर बुंगरबुर के अंदर गूइलवन्स की स्थाप न की थी इसका राइडम्स होगा चार नमबर राजा बादुर्शिंग सेखावत कहां के राजा थी तो इसका राइडम्स होगा ये खंडेला के राजा थी 1720 इश्वी के अंदर ये खंडेला के राजा बन दे हैं और इन्होंने ओरंजेग की ध्रम विरोधी नीतियों का विरोध किया था किसने खंडेला के राजा बादुर्शिंग के द्वारा इसका राइडम्स होगा एक नमबर अगला किसन जेसल मेर में 1550 इश्वी में वहां के सासल लून करण के समय अर्ध साका वाता क्योंकि उसके समय कैसरिया तो हुआ था लेकिन जोहर नहीं वाता तो डाइड साके के लिए परसीदिया अर्ध साके के लिए जेसल मेर दुर्व परसीद है तो इसका राइडम्स होगा एक नमबर अगला किसन किसमें अर्धिस्वा का वा तो इसकासर राइडन सुरका जैसरमेर, दूरेकंदर अर्धिस्वा का वा था कब वा था? चियसरमेर की भाड़ी राजा लून करण थे उस समें केसरियत हुआ था लेकिन वही लोग के दौरा' जोहर नहीं किया गया था तो इसका राइडन सुरुगा तीन नमबर अगला क्यूसन जाडवंस का अठारवी स्थाप्ति के मद्य में किन भूपागों पर आदिपत्य था तो इसका राइडन सुरुगा बरतपुर और दोलगपुर राजु पर जाट वंस का राज वंस था इसका राइडन सुरुगा एक नमर अगला किसन महाराजा सुरुजमल किस राजिय के इसा सकते तो इसका राइडन सुरुगा ये बरतपुर के जाट महाराजा थे कौन सुरुजमल इसका राइट अनसरो का चार नमर और सुरिजमल जसे जातों का प्लेटों का आ जाता है इसका राइट अनसरो का चार नमर अगला जातों किस के अपुत्तर थे तो इसका राइटन सुरूगा ये बदज सिंग के अपुत्तर थे इसका राइटन सुरूगा दो नमर का अगला क्यूशन जवार सिंग एवन रंजीत सिंग किस रियासत के सासक थे इसका pronounce होलगा तीन नममर का अगला question निमली कीत में से कौन परताप कट का सासक नहीं रहा तो इसका राइड्न स होलगा सूरिज्मल जाट ए भरतपूर के सासक ती जिनका बचपन का नाम सुजान सिंह्ग था जिनके बचपन का नाम सुजान सिंह था अगला question माराजा सूरुजमल का अन्य नाम कौन सा था तो इसका राइडर शुरुगा सूजान सिंग इनका अन्य नाम था या इनके बच्छपन का नाम था माराजा सूरुजमल का अगला ग्युशन 1947 में सवतंतरता और भार्द के विवाजन के समय राजबताना की रियासत के अधिकान सेत्रों में समश्या मुक्त रही लेकिन दिमलिकित में से किस राज़ी में व्यापा के स्तर पर हिंसा हुई तो इसका राइडर शुरुगा बरतपुर अगला ग्युशन राजस्तान में यादव राजबन्स का सासन करता थी तो इसका राइडर शुरुगा करोडियो जस्रमेर के अंदर यादव राजबन्स का सासन काल था मैं आपको बता दूगी यादव राजबन्स करोली के अंदर विजेपाल यादव के द्वारा बाज़र और उसके बाद में 1625 सिश्विक्ंद्र यदव राजवन्स के सासके द्रमपाल सेकंड के दौरा करोली को अपनी रास्ता नहीं बनए सेकंड को आपको होगा कि अ कि स्फो एक करोली को रास्ता नहीं बनाया अग्ला क्योशन निमन मैंसे किशने कर इसका आइटेंस रोगा धरमपाल सेकिंड 1625 सिश्वी के अंदर करो लिको अपने रास्तानी बनाए इसका आइटेंस रोगा चार नमबर का अगला क्यूसन तालावे साही दोलबुर का निर्मान जांगीर के किस मनसबदार ने करवाया तो पहले तो आपको यह याद रखना है कि तालावे साही जील कहां पर रहें दोलबुर के अंदर है इसका निर्मान कौन से मुगल पाजसा के समय करवाया जांगीर के समय करवाया कौन से मनसबदा के द्वारा करवाए गया तो आग दान से होगा सहले खान के द्वारा इसका निर्मान करवाए गया इसका राइडन सुरुगा टीन नुमबर अगला क्यूस्टन दोलपूर के पास निमली की प्रेडन इस्तलों में से किसे 1617 इस्वी में राजकुमार सांजा के लिए सिकार इस्तल के रूप में निर्मित करवाए गया तो इसका राइडन सुरुगा तालाद साही का निर्मान करवाए गया किस के दोरा निर्मान करवाए गया था जांगिर के दोरा निर्मान करवाए गया था कब करवाए गया था 1617 इस्वी में करवाए गया था किस के लिए करवाए गया था तो सांजा के लिए करवाए था जांगिर के दोरा और कौन से मनस्थदार के दोरा इसका निर्मान करवा यादव राजवन्स से समधित हैं तो इसका राइडन्स रोगा भाटी राजवन्स जो कि यादव राजवन्स की एक साख है और राजस्तान में यादव राजवन्स जो कि एक तो करोली और एक बरतपुर इन दो राज़ियों के उपर राज किया दा अगला क्यूसर निमर में स कौन तोक मुस्लिम रियासत का संस्तापक था तो इसका राइडन्स होगा अमीर खांप इंडारी के द्वारा 1768 इस्वी के अंदर तोक के अंदर मुस्लिम राजिय की स्थापना किये थी इसका राइडन्स होगा एक नमबर अगला क्यूशन किस शेहर के भील सासक को प्राजित करने के बाद जगमाल सिंग ने स्वेम मारावल का ताज पैना था तो इसका राइडन्स होगा बास्वाडा के भाशना भील को जगमाल सिंग के द्वारा प्राजित करने के बाद में बास्वाडा के अंदर एक साजवतंर गूईल वंस की इस्थापना कि थी पंद्रह सो पचास, सोरी, पंद्रह सो तीस इस्यू के अंदर, तो पंद्रह सो तीस इस्यू के अंदर, मासवाड़ा के बील सासक, बासना नामक बील व्यक्ति को मार कर, पंद्रह सो पचास इस्यू के अंदर, मासवाड़ा के अंदर, एक सवतनतर रूप से, गुविल अगला क्युशन काहidas को द् artists को दवारा रावल तथा मारावल की उपाध्या ग्रहण की गई तो इसका रावल दोड़ अगला क्युशन राजस्तान पर आकवन करने वाले और शोल्वी सदाप्दी के आरम में एक एकिकरत राज्ये बनाने के लिए पहले मुगल समराथ कौन या क्या नाम था तो इसका राइटेंस होगा अक्बर के द्वारा इस परकार कार्य किया गाए अगला किसन वागड के परमार राजवन्स की रास्तानी कहां थी तो इसका राइटेंस होगा अर्थोना यानकी वागड के परमारों की रास्तानी क्या थी अर्थोना इसका राइटेंस होगा दो नमबर अगला किसन आबू के पर्मार वंस का संस्तापक कौन था इसका राइडम्स होगा धूमराज आबू के पर्मार वंस का संस्तापक था और ये दी पर्सन पूचे कि आबू के पर्मार वंस की वंसावली कौन से राजा से शुरुआत होती है तो इसका राइडन्स होगा उत्पल राज के समय आगू के परमार वंस के वंसावली की शुरुवात होती है किसे उत्पल राज से और आगू के परमारों की रास्ता निक्या थी तो इसका राइडन्स होगा चंद्रावती आगू के प्रमारों की रास्ता निक्या थी चंद्रावती अगला ग्यूशन आगू के प्रमारों की प्राचिन रास्ता निक्या थी तो इसका राइडन्स रोगा प्राचिन रास्ता निक्या थी चंद्रावती थी अगला ग्यूशन चावडों का सबसे प्राचीन राज़िये कौन सा था तो इसका राइटन्स ओगा घीनमाल के अंदर चावडा राजबुत का साथन था और जब चीनी यात्री हवैंसाँ सोड़ेसो इक्ताली सिश्वी के अंदर भारत की यात्रा पर आया था उस समय जब भीनमाल आया था उस समय भीनमाल पर चावडा राजबुत वन्स का सासन था तो इसका राइटेंस होगा दो नमबर अगला क्यूशन